जय श्री राधे कृष्णा। कैसे हैं आप सभी लोग? हम आशा करते हैं कि आप सभी लोग बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल spiritual love222 में। हम ईश्वर से, माँ भगवती से प्रार्थना करते हैं कि आपकी लाइफ में, आपकी फैमिली में सब कुछ बहुत पॉजिटिव हो। डियर, आप सभी का हृदय से बहुत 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 आभार। आप सभी लोगों की लाइफ में सब कुछ बहुत अच्छा हो, आपको ढेर सारी सफलता प्राप्त हो। डियर, आज हम रीडिंग करने वाले हैं कि वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, आपके बिना वो किस हाल में है। अगर उनसे आपका नो कांटेक्ट है, बात नहीं हो रही है, ये आप किसी के लिए भी देख सकते हैं। आपको पॉजिटिव रहना है, नेगेटिव नहीं होना। जिनके बारे में आप देखना चाहते हैं उनके बारे में सोचिए, फिर एक Pile चूज़ कर लीजिए, फिर आप अपनी रीडिंग देखिए। लेकिन आपको पॉजिटिव रहना है, नेगेटिव बिल्कुल नहीं होना है और अपना ख्याल ज़रूर रखना है। आप सभी को प्रेम से राधे राधे। जय श्री राधे कृष्णा। ऑप्शन नंबर वन, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल spiritual love222 में। हम ईश्वर से, माँ भगवती से प्रार्थना करते हैं कि आपकी लाइफ में, आपकी फैमिली में सब कुछ बहुत पॉजिटिव हो। डियर, जिनके बारे में सोच करके आप ये रीडिंग देख रहे हैं, उनका भी बर्थ मंथ हो सकता है या फिर आपका भी हो सकता है, लेकिन आपको पॉजिटिव रहना है। अगर आपसे ये नहीं मैच होता है तो भी, आपसे अगर रीडिंग मैच होती है तो आप इस रीडिंग को ले सकते हैं। डियर, आपका बर्थ मंथ हो सकता है अक्टूबर, फरवरी, अप्रैल, मार्च, जून, नवंबर। डियर, ये आपका बर्थ मंथ हो सकता है। अब हम आपको बता देते हैं आपकी डेट ऑफ बर्थ। आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है किसी भी महीने की पंद्रह तारीख, अट्ठाईस तारीख, चौदह तारीख, पच्चीस तारीख, बारह तारीख, तेरह तारीख, इक्कीस तारीख, चौबीस तारीख, सत्ताईस तारीख, तीन तारीख, नौ तारीख, उन्नीस तारीख, सात तारीख, तेईस तारीख। डियर, ये आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है। अब हम आपको बता देते हैं आपके नेम का इनिशियल। आपके नेम का इनिशियल हो सकता है L A I D F X N T Q Z Y O P S V B. ये आपके नेम का इनिशियल हो सकता है। डियर, इसमें बहुत स्ट्रॉन्ग साइन है, वो है water sign, air sign, fire sign. जिनके बारे में सोच करके आप ये रीडिंग देख रहे हैं कि वो आपके बिना किस हाल में है, वो आपके लिए क्या सोच रहे हैं, unki current फीलिंग्स क्या है, कुछ लोग हैं जिनकी बात तो होती है लेकिन बात ना होने के बराबर होती है। जितनी भी होती है तो उसमें जैसे गलतफहमी ही हो जाती है, लड़ाई झगड़े हो जाते हैं। ऐसा लगता है कि सामने वाला जो पर्सन है वो बात करना नहीं चाहता, रिश्ते को ख़त्म करना चाहता है, अपनी चलाना चाहते हैं रिश्ते में। वो चाहते हैं कि जैसे वो चाहें वो वैसे चलाएं और आप उनकी सुनें, अपनी कुछ ना सुनाएं। वो आपको अपने हिसाब से चलाना चाहते हैं और आपको ये चीज़ पसंद नहीं है। आपको ऐसा लगता है कि अगर मुझे ऐसे रिश्ते में रहना है तो फिर मुझे इससे अच्छा नहीं रहना है, क्योंकि आप प्यार तो बहुत करते हैं लेकिन कभी किसी के हिसाब से नहीं चल सकते। अगर बात सही है तो ठीक है, अगर सामने वाला गलत है फिर भी अपनी चला रहा है तो ये आपको पसंद नहीं है। ऐसी बातें आपको पसंद नहीं आती। हो सकता है कि ये आपकी बात ना मानते हो, आप इनसे कहते हो, हो सकता है कि आपके रिश्ते में शादी को लेकर के लड़ाई हो रही हो, आप इनसे शादी के लिए बोलते हो लेकिन ये कोई जवाब ना देते हो। कुछ ऐसी बातें ये करने लगते हो जिससे लड़ाई झगड़े होने लगते हो, फिर बात ख़त्म हो जाती हो। तो आपको लगता है कि ये शायद आपसे साथ टाइम पास कर रहे हैं या आपसे शादी नहीं करना चाहते हैं। आपको लगता है कि इनके दिल में क्या चल रहा है, क्या सोचते हैं ये। अभी ये आपको लेकर के एक फ़ैसला नहीं ले पा रहे हैं। जैसे होता है ना कि एक डिसीजन लेना कि हाँ मुझे तुम्हारे साथ ही जीना है, अच्छा पल हो या फिर बुरा पल हो, मुझे तुम्हारे साथ ही रहना है। ये अभी कन्फ्यूज़न की स्थिति में है। हाँ ये आपसे बात कर रहे हैं लेकिन इनके मन में एक डर रहता है। इन्हें ऐसा लगता है कि काफ़ी पुराना रिश्ता है, कहीं आप कोई एक्शन ना ले लें। ये आपके एक्शन से डरते हैं। इन्हें पता है कि अगर आपको गुस्सा आया तो आप कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी, इनकी ज़िंदगी ख़राब हो सकती है। तो इस वजह से ये आप समझ सकते हैं कि ये आपसे जो बात कर रहे हैं ना, एक डर की वजह से बात कर रहे हैं। हाँ, एक टाइम पास भी आप समझ सकते हैं, अभी इनकी ज़िंदगी में कोई नहीं होगा तो इनको लगता है कि आपसे टाइम पास कर लेते हैं, लेकिन जो शादी की बात है उसे लेकर के अभी ये ज़्यादा सोच नहीं रहे। अगर आपकी तरफ से कोई डर ना हो तो अभी जो इनका करंट फैसला होगा वो आपसे शादी ना करने का होगा, क्योंकि ये बहुत सारी बातें सोच रहे हैं, अपनी फैमिली की सोच रहे हैं, आपसे ज़्यादा अच्छा पार्टनर पाने के बारे में सोच रहे हैं। इन्हें लगता है कि आपको जितना जानना था उतना जान लिया, अब इन्हें आप इनके हिसाब के नहीं लगते हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि ये आपसे ज़्यादा अच्छा इंसान डिज़र्व करते हैं, क्योंकि आपको पता है ना जब कोई इंसान पास होता है कुछ भी बाकी नहीं रहता जानने जैसा ना, तो फिर वो इंसान उसे अच्छा नहीं लगता। वो इंसान हो, वो चीज़ हो, एक मूवी की तरह है कि अगर एक मूवी को दो बार तीन बार देख लिया ना तो फिर होता है ना कि अरे देख चुके हैं, सब कुछ जानते हैं, इतना भी ख़ास नहीं है। तो बस इनके दिल में जो आपके लिए ना कुछ ऐसा ही है। आप एक तो बहुत आसानी से इन्हें मिल जाते हैं, जब इन्हें ज़रूरत होती है तो आप इन्हें मिल जाते हैं। इनकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम आती है तो आप अपना काम छोड़ करके इनसे बात करने लगते हैं, इन्हें समझाने लगते हैं, इनकी फ़िक्र करने लगते हैं। खुद की ज़िंदगी में क्या चल रहा है उसकी परवाह नहीं करते हैं, लेकिन इनकी परवाह आपको बहुत जल्दी हो जाती है, तो उसी का ये फ़ायदा उठाते हैं, उसी का ये फ़ायदा उठाते हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि इनकी लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम आएगी तो ये आपको पा सकते हैं। अगर कोई नहीं तो आप तो आप एक ऑप्शन की तरह हो इनकी ज़िंदगी में। अगर आपसे कोई बेहतर ऑप्शन मिला और आपका डर भी ना हुआ तो डियर ये आपको कभी भी छोड़ सकते हैं। इनकी लाइफ में अभी जो है ना वो एक कछुए की तरह है, धीरे धीरे चल रहे हैं ये आपके साथ, लेकिन ये आपका साथ कभी भी छोड़ सकते हैं। आपको ऐसा लगता है कि ये आपसे शादी करेंगे या नहीं करेंगे, क्योंकि आप भी समझ नहीं पा रहे इनके इरादे को। कभी ये बहुत प्यार से बात करते हैं, कभी आपको पूरी दुनिया बना देते हैं, कभी आपको छोड़ देते हैं। तो आपको लगता है कि ये इंसान है कैसा। मेल फीमेल दोनों हो सकते हैं। कभी तो बहुत ज़्यादा प्यार, कभी तो बिल्कुल बात नहीं है। क्या है इस ज़िंदगी में, क्या चल रहा है? तो आप समझ लीजिए कि अगर आप बहुत ज़्यादा इन्हें मैनिफेस्ट करते हैं, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव तरह से आप इन्हें मैनिफेस्ट करते हैं, इनको मतलब सिर्फ और सिर्फ अच्छे तरीके से आप सोचते हैं कि आपको छोड़कर जा ही नहीं सकते हैं, इनकी ज़िंदगी में आपसे बेहतर कोई आ ही नहीं सकता है। जो आपको चाहिए सिर्फ आप वही सोच रहे हैं, उसमें कोई भी कन्फ्यूज़न नहीं रख रहे हैं, तो डियर ये आपको मिल सकते हैं, तो डियर ये आपको मिल सकते हैं। आप हो सकता मेडिटेशन करते हो, बहुत ज़्यादा मन्नत करते हो, इस पर से हर दुआ में इन्हें ही मांगते हो आप, तो डियर ये आपको मिल सकते हैं। लेकिन जो इनकी फीलिंग्स है ना वो पूरी ज़िंदगी आपके लिए होने वाली नहीं है। हाँ, एक टाइम पास वाली है, आपके जैसा इन्हें कोई मिल नहीं रहा है, आपके टच में ये पूरी ज़िंदगी रहना चाहते हैं, लेकिन शादी के बाद ये किसी और के साथ सोचते हैं। इन्हें लगता है कि शायद कोई मिल सकता है, इन्हें एक उम्मीद है कि आपसे बेहतर कोई आ सकता है, इसीलिए डियर ये आपको कोई जवाब नहीं देते हैं। कभी कहते हैं इस साल नहीं अगले साल, अगले साल नहीं उसके बाद वाले साल, इस तरह से करते करते कितने साल निकल गए, लेकिन अभी तक इन्होंने कोई क्लियर जवाब नहीं दिया है। तो डियर आप समझदारी बना कर रखिए। कुछ लोग हैं जिनके पार्टनर से उनकी बात नहीं होती है, तो आपको लगता है वो आपके बिना किस हाल में है, वो आपके बिना किस हाल में है, वो क्या सोच रहे हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी शादी हो गई है, हो सकता है कि आपने इन्हें बहुत समझाने की पहले कोशिश की हो, लेकिन इन्होंने आपको ना समझा हो तो आपने इन्हें छोड़ दिया हो, अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने का फ़ैसला किया हो। तो डियर इन्हें ऐसा लगता है कि आप पहले से ही धोखेबाज थे। इन्हें ऐसा लगता है कि आपकी ज़िंदगी में कोई है, आपने कभी इनसे प्रेम किया ही नहीं है।
आपको तो सिर्फ एक बहाना चाहिए था इन्हें छोड़कर जाने का। और ये सोचते हैं कि आप इनके लिए कभी अच्छा नहीं सोचते हैं, सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव सोचते हैं। और आपको पता है, इन्होंने जो आपके साथ गलत किया है ना, उसके कर्मों का फल इन्हें मिल रहा है, उसके कर्मों का फल इन्हें मिल रहा है। लेकिन इन्हें ऐसा लगता है कि ये सारी जो इनकी लाइफ में प्रॉब्लम हो रही है ना, वो आपकी वजह से हो रही है, क्योंकि आप इनको कभी खुश देख ही नहीं सकते। आप चाहते हैं कि ये दुखी रहें, तो ये अपनी प्रॉब्लम का भी जो कारण है ना, वो आपको ही देते हैं कि आपकी वजह से है। इन्होंने आपको बहुत प्रेम दिया, इन्होंने आपके साथ सब कुछ अच्छा किया, आपने इन्हें धोखा दिया है, इसलिए इनकी लाइफ में इतनी सारी प्रॉब्लम है। डियर, इन्हें एहसास तो है कि इन्होंने क्या खोया है, लेकिन जो अहंकार है ना, वो इन्हें झुकने नहीं दे रहा है। इनका अहंकार बहुत बड़ा है। सब कुछ बर्बाद हो रहा है ज़िंदगी में, खुशियाँ बिल्कुल बची नहीं है, लेकिन अहंकार को लेकर के जी रहे हैं। ये कहते हैं कि कुछ भी हो जाए लेकिन झुकेंगे नहीं, मर जाएंगे लेकिन झुकेंगे नहीं। सब कुछ उजड़ जा रहा है इनकी ज़िंदगी में, इनकी फैमिली भी इनका सपोर्ट नहीं कर रही है, कुछ भी इनकी लाइफ में अच्छा बचा नहीं है। यहाँ तक ये खुद भी नहीं समझ पा रहे कि इनकी ज़िंदगी में क्या हो रहा है, लेकिन एक अहंकार है जिसकी वजह से ये अपनी ज़िंदगी में कुछ भी ठीक नहीं कर पा रहे हैं। आप चाहते भी होंगे कि ये आपकी ज़िंदगी में आए, आपसे बोले और आप इन्हें माफ़ कर देंगे, लेकिन फिर भी ये अहंकार की तृप्ति कर रहे हैं। अहंकार की वजह से ये आपके पास वापस नहीं आ रहे। इनमें ईगो ना कोट कोट के भरा हुआ है। कुछ भी हो जाए इन्हें ऐसा लगता है ये सही है, ये हमेशा सही रहते हैं, ये कभी गलत नहीं होते हैं, ये खुद को कभी गलत मानते नहीं हैं। इसी वजह से डियर इनकी लाइफ में जितने अच्छे रिश्ते हैं, सच्चे रिश्ते हैं, वो धीरे धीरे इनका साथ छोड़ ही दे रहे हैं। कोई भी अब इनकी लाइफ में ऐसा बच्चा नहीं है जो इनका साथ दे। वो जो मुखौटे लगा करके ज़िंदगी में आते हैं ना, वही लोग हैं इनकी ज़िंदगी में। और जब उस काबिल भी नहीं बचेंगे कि इनसे रिश्ते रखे जाएं, तो डियर वो भी इनका साथ छोड़ देंगे। तो अब ये पछता तो बहुत रहे हैं, अकेले में बहुत रोते हैं कि इनकी ज़िंदगी में कुछ है नहीं, ये अकेले हैं, तन्हा हैं और किसी से कुछ कह नहीं सकते हैं। और जो लोग बोलते भी हैं ना कि सब कुछ ठीक कर लो अपनी ज़िंदगी में, पहले की तरह सब कुछ ठीक कर लो, तो ये उनसे यही बोलते हैं कि मुझे झुकना नहीं है, जो गलत है वो गलत है। ये आज भी आपको गलत बोलते हैं। अगर आप अपनी तरफ से हाथ बढ़ाएं इस रिश्ते को ठीक करने के लिए, ये चाहते हैं कि आप इनसे माफ़ी मांगें, आप इनसे बोलें कि आप बहुत पछता रहे हैं इनके ख़िलाफ़ जा कर के। ये कुछ ऐसा चाहते हैं। अगर आप इनसे माफ़ी मांगेंगे तो ये आपको अपना लेंगे, फिर से सब कुछ ठीक कर सकते हैं। लेकिन लोगों को ये दिखाना चाहेंगे कि आप इनके पास आए हैं, आपने गलत किया था, आपको पछतावा है, आप लौट करके आए हैं। ये खुद को झुकता हुआ नहीं दिखाना चाहते हैं।
तो अपने अहंकार की वजह से ही अपनी आधी ज़िंदगी बर्बाद कर चुके हैं। तो ये बहुत पछता रहे हैं, बहुत रो रहे हैं, इन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा और इनकी ज़िंदगी में भी कोई ऐसा इंसान नहीं है जिससे ये अपनी सारी बातें शेयर कर सकें। ये चाहते हैं कि आप इनकी ज़िंदगी में लौट आएँ, लेकिन सामाजिक तौर से प्रयास नहीं करना चाहते हैं कि ये आपसे बात करें, किसी से कहें कि उन्हें अपनी गलती का एहसास हो चुका है। ये इस तरह की बातें नहीं करना चाहते हैं। हाँ, पर ये दिल से आपको याद करते हैं, आपके लौट आने का इंतज़ार करते हैं। अगर आप इनके पास लौट करके जाएंगे तो ये आपका साथ देंगे, ऐसा नहीं करेंगे कि ये आपका साथ नहीं देंगे, ये आपका साथ देंगे। बस ये है कि थोड़ा सा ये अहंकारी ज़्यादा है। तो आप अपना ख्याल ज़रूर रखना, आपको क्या करना है ये आप बहुत अच्छे से जानते हैं और अपनी इंट्यूशन की ज़रूर सुनना, मेडिटेशन ज़रूर करना। आप अपना ख्याल रखना, अपनी खुशियों का ख्याल रखना, कौन क्या कहता है इस बारे में बिल्कुल मत सोचना। सोचने का काम लोगों का है, लोगों को करने देना। आप तो सिर्फ मेडिटेशन करना और पॉजिटिव रहना और अपना ख्याल ज़रूर रखना। अगर डियर आप इस चैनल पर नए हैं, आपका दिल कहता है, आपकी आत्मा कहती है, तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसा करके आप हमें मोटिवेट कर सकते हैं आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। जय श्री राधे कृष्णा। आप सभी को प्रेम से राधे राधे। अपना ख्याल रखना और पॉजिटिव रहना। जय श्री राधे कृष्णा। ऑप्शन नंबर टू, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल spiritual love222 में। हम ईश्वर से, माँ भगवती से प्रार्थना करते हैं कि आपकी लाइफ में, आपकी फैमिली में सब कुछ बहुत पॉजिटिव हो। डियर, पहले हम आपको बता देते हैं आपकी डेट ऑफ बर्थ। आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है या फिर जिनके लिए आप देख रही है उनकी भी हो सकती है। आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है किसी भी महीने की दस तारीख, छः तारीख, आठ तारीख, ग्यारह तारीख, तीस तारीख, दो तारीख, सोलह तारीख, अट्ठारह तारीख, इकतीस तारीख, चार तारीख, पाँच तारीख, आठ तारीख, दो तारीख, नौ तारीख। डियर, ये आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है। अब हम आपको बता देते हैं आपका बर्थ मंथ। आपका बर्थ मंथ हो सकता है मई, दिसंबर, जनवरी, सितंबर, अगस्त, जुलाई, अक्टूबर। डियर, आपके नेम का इनिशियल हो सकता है B, K, V, J, N, R, H, S, M, U, G, L, T. ये आपके नेम का इनिशियल हो सकता है। डियर, इसमें जो बहुत स्ट्रॉन्ग साइन है, earth sign, fire sign, water sign, जिनके बारे में सोच करके आप रीडिंग देख रहे हैं ना, अब हम उनके बारे में बता देते हैं।
ये आपसे प्रेम बहुत करते हैं, ये आपसे प्रेम बहुत करते हैं। बस कुछ गलत फहमियाँ हैं आपके रिश्ते में जिसके वजह से आप दोनों की लड़ाई झगड़े हो जाते हैं। इन्हें लगता है कि आप इन्हें नहीं समझते हैं, आपको लगता है ये आपको नहीं समझ रहे हैं, क्योंकि अब आपके रिश्तों में ना और लोग मिल गए हैं। जैसे किसी ने आपसे कुछ कहा, आप उनकी बात मान लेते हैं, उनसे किसी ने कुछ कहा, वो उनकी बात मान लेते हैं। तो इस वजह से आप दोनों की लड़ाई हो रही है। और जो आप इस रिश्ते को लड़ाई कर कर के कर कर के इस रिश्ते को खींच रहे हैं ना, वो सिर्फ और सिर्फ प्रेम की वजह से। प्रेम इतना है आपके रिश्ते में कि ये रिश्ता ख़त्म नहीं हो पा रहा, पर लड़ाई झगड़े बहुत हो रहे हैं। जब उनकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम होती है, उनकी फैमिली में कोई प्रॉब्लम होती है, तो आपको बहुत तकलीफ़ होती है। आपकी लाइफ में ऐसा कुछ होता है तो उन्हें बहुत तकलीफ़ होती है। लेकिन जब सब कुछ ठीक हो जाता है तो फिर लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं। तो आपको लगता है कि ऐसा क्यों होता है, वो ऐसा क्यों करते हैं? कुछ लोग ऐसे हैं जो ऑनलाइन मिले होंगे किसी से और बात की होगी, बात अच्छी भी होने लगी, फिर आपको ऐसा लगा कि वो इंसान सही है कि नहीं सही है, बात करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, तो इस वजह से आपने थोड़ी बात कम भी कर दी है, आप उनसे कम बात कर रहे हैं। तो आपको लगता है कि वो आपके बिना किस हाल में है, वो क्या सोचते हैं, करंट फीलिंग्स क्या है। तो डियर, वो आपके बिना अभी जो सोच रहे हैं ना, उन्हें ऐसा लगता है कि आपकी ज़िंदगी में कोई है, आप किसी से बात कर रहे हैं या फिर किसी और की वजह से आप उन्हें छोड़ करके जा रहे हैं। उन्हें ऐसा लगता है। हो सकता है कि उन्हें ऐसा लगता है कि आपकी फैमिली में कोई प्रॉब्लम होगी जिसकी वजह से आप उनसे बात नहीं कर रहे हैं, आप उन्हें इग्नोर कर रहे हैं। और ये जो आपके पार्टनर हैं, ये हो सकता है कि आपसे दूर रहते हों, एज डिफरेंट हो, लॉन्ग डिस्टेंस हो, तो इन्हें ऐसा लगता है कि शायद आप इन्हें भूल सकते हैं, शायद आप इन्हें भूल सकते हैं, आप किसी और के साथ रिश्ते में आगे बढ़ सकते हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि अभी आप इनसे इतना प्रेम नहीं करते कि आप इनके लिए कुछ भी कर सकते हैं। इन्हें लगता है कि ये आपसे बहुत प्रेम करते हैं, लेकिन आपके प्रेम में कुछ कमी है। कुछ लोग ऐसे हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जिनके पार्टनर को लगता है कि वो कितना भी आपको समझा लें, लेकिन कभी आप उन्हें समझ ही नहीं सकते। आपको उनमें कोई ना कोई कमी लगती रहती है। तो डियर, ये आपसे प्रेम करते हैं, ये आपको कभी छोड़ नहीं सकते, आपको याद करना कभी छोड़ नहीं सकते, ये कभी भी आपको भूल नहीं सकते। ये आपसे बात करें या फिर ना करें, लेकिन ये कभी भी आपको भूल नहीं सकते। कुछ लोग ऐसे हैं जिनके पार्टनर की शादी हो गई है, तो आपको लगता है कि वो आपके बिना किस हाल में है।
ये आपको याद करते हैं, ये आज भी आपका इंतज़ार करते हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि आपकी लाइफ में कभी कोई प्रॉब्लम होगी और आप इनकी लाइफ में वापस आएंगे। अगर कहीं ऐसा हुआ तो ये आपसे अगर ना मिल पाए, आपसे मदद ना कर पाए, तो ये बहुत पछताएंगे। इसलिए डियर ये ज़िंदगी में आगे बढ़ना नहीं चाहते हैं। ये आपसे प्रेम बहुत करते हैं, ये आपके लिए कभी कुछ गलत नहीं सोच सकते हैं। ये आपको गलत बोल सकते हैं, गुस्सा कर सकते हैं, लेकिन ये आपके लिए कभी गलत सोच नहीं सकते। हो सकता है ये कई बार आपको समझाते भी हों, आपसे बोलते भी हों, ये आपकी फ़िक्र बहुत करते हैं और फ़िक्र करने में कभी-कभी ये गुस्सा कुछ ज़्यादा करते हैं, जिसकी वजह से आपको गुस्सा आ जाता है। आपको ऐसा लगता है कि इतने समझदार हम भी हैं, इतने नादान नहीं हैं, इतनी फ़िक्र कर रहे हो ठीक है, लेकिन इतना गुस्सा करना ये ठीक नहीं है। तो ये कभी-कभी समझ नहीं पाते, ये अच्छा करने की वजह गलत कर देते हैं, जिससे आपके रिश्ते में लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं। लेकिन डियर ये आपसे प्रेम बहुत करते हैं। अगर ये आपसे दूर हैं तो आपसे मिलना चाहते हैं, इनकी करंट फीलिंग्स है, ये आपसे मिलना चाहते हैं। हो सकता है ये आपसे बात करने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन आप गुस्सा इतना हो तो इन्हें ऐसा लगता है कि मिल करके बात करेंगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो डियर ये आपसे मिलना चाहते हैं, ये आपको कहीं ले जाना चाहते हैं। हो सकता है कहीं आपको जा कर के बहुत सुकून मिलता हो, अच्छा लगता हो, तो ये वहाँ आपको ले जाना चाहते हैं। आपसे बोलना चाहते हैं कि तुम मेरी ज़िंदगी हो, सिर्फ टाइम पास नहीं हो कि मतलब टाइम पास कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, आज किया कल नहीं किया भूल जाएंगे। नहीं, ऐसा कभी नहीं होगा। ये आपको कभी भी छोड़ नहीं सकते। ये आपकी ज़िंदगी में वापस आना चाहते हैं। इनकी गलती हो या ना हो, फिर भी ये माफ़ी मांगना चाहते हैं। ये आपको किसी भी हाल में खोना नहीं चाहते हैं और ये आपके साथ बहुत अच्छी ज़िंदगी जीना चाहते हैं। अगर आपकी शादी हो गई है तो भी ये आपको अपना बनाना चाहते हैं। हो सकता है कि कुछ लोगों की शादी हो गई हो, आपकी हो गई हो या फिर आपके पार्टनर की हो गई हो, तो उनके पार्टनर से उनका रिश्ता ख़त्म हो गया हो, तो भी आपको ऐसा लगता हो कि शायद ये कभी आपको छोड़ सकते हैं, या फिर आपके साथ ऐसा हुआ हो तो डियर ये ऐसा नहीं सोचते, ये आपके साथ पूरी ज़िंदगी रहना चाहते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि इंसान गलत नहीं होता, लेकिन उसके शब्द जो होते हैं वो गलत होते हैं। तो डियर कुछ इनके साथ भी ऐसा ही है, लेकिन ये आपको पूरी ज़िंदगी खुश रखना चाहते हैं। और कुछ लोगों के पार्टनर को ऐसा लगता है कि जो आपका गुस्सा है, जो आपकी बातें हैं, वो कभी बदल नहीं सकते। वो आपके साथ ऐसे ही जीना चाहते हैं, वो कभी बदल नहीं सकते। हो सकता है कि कि आपसे बोलते भी हों कि थोड़ा गुस्सा कम किया करो, थोड़ा मतलब कम बोला करो, लेकिन इन्हें ऐसा लगता है कि आपको बदलना नामुमकिन है। आप अपने हिसाब से ही जीना चाहते हैं, अपने हिसाब से ही चलना चाहते हैं। तो डियर ये आपकी तरह बन जाना चाहते हैं, जिसमें आप खुश उसमें ये खुश होना चाहते हैं। ये आपको बदलना नहीं चाहते हैं।
कुछ लोगों के पार्टनर ऐसे हैं जो आपसे दूर तो हैं लेकिन आपसे बात करना चाहते हैं, आपसे बात करने के लिए मैसेज करते होंगे, कॉल करते होंगे, आप उनसे कम बात करते होंगे, तो इन्हें ऐसा लगता है कि कहीं आपकी ज़िंदगी में कोई और आ तो नहीं गया। इन्हें ऐसा शक होता है। हो सकता है कि आपसे मैसेज करके बोलते भी हों कि मुझे लगता है कि तुम्हारी ज़िंदगी में कोई और आ गया है, क्योंकि इन्हें बहुत ज़्यादा सपने आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा ऐसा इन्हें फ़ील हो रहा है कि आपसे कोई बात कर रहा है। हो सकता है कोई फ्रेंड ही हो जिससे आप बात कर रहे हो, लेकिन इनके दिल दिमाग में एक बात चल रही है कि शायद आपकी ज़िंदगी में कोई है जिससे अभी आप बात कर रहे हैं, तो आपको हमारी बातें अच्छी नहीं लग रही हैं। कभी-कभी होता है ना कि जब हमारे पास कोई बात करने के लिए होता है, टाइम नहीं होता है, तो सामने वाले की बातें हमें अच्छी नहीं लगती हैं, ऐसा लगता है कि अभी बात नहीं करना। तो इन्हें कुछ ऐसा ही फील हो रहा है आपके लिए। तो डियर, ये खुद को भी बदलना चाहते हैं आपके लिए। अगर आपको लगता है कि ये इंसान आपके काबिल नहीं है तो ये खुद को बदलने के लिए भी तैयार हैं। जैसा आप चाहोगे वैसा ही बन जाएंगे। कुछ लोगों के पार्टनर ऐसे हैं, कुछ लोगों के पार्टनर हो सकते हैं या फिर कोई ऐसा रिश्ता हो सकता है जिससे अभी आपकी बात ना हो रही हो, लड़ाई झगड़े हो गए हों, कुछ भी ठीक ना चल रहा हो। आप कितना भी अच्छा समझाएं लेकिन उसे समझ में आ ही नहीं रहा है। उसने समझ लिया है कि आप गलत हैं, आप उनके लिए कभी कुछ अच्छा सोच ही नहीं सकते, आपकी बातों में फंसना, ज़िंदगी बर्बाद करना, उन्हें कुछ ऐसा लग रहा है। तो डियर, आप उन्हें समझा समझा के थक चुके हैं, लेकिन आपको लगता है कि इन्हें समझ में आएगा कि नहीं आएगा। अभी जो इनकी करंट फीलिंग्स है वो ऐसी है कि ये किसी की ब्लैकमेलिंग का शिकार हो रहे हैं। कोई ऐसा इंसान है जो इन्हें ब्लैकमेल कर रहा है, या फिर हो सकता है कि इन पे ब्लैक मैजिक किया गया हो जिसकी वजह से ये आपकी ज़िंदगी में नहीं आ पा रहे हैं, आपकी बात को सुन भी नहीं रहे, आपको ही गलत बोल रहे हैं, आपको ही उल्टा सीधा कह रहे हैं, आपकी बात पे बिल्कुल यकीन नहीं कर रहे हैं, आपके खिलाफ जा रहे हैं। तो डियर, ये किसी की ब्लैकमेलिंग का शिकार हो रहे हैं या फिर इन पे ब्लैक मैजिक किया गया है। ये बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी है कि इनके लाइफ में किसी का थर्ड पार्टी का इंटरफेयर ज़्यादा है, ब्लैक मैजिक के थ्रू या फिर बातों से। तो डियर, जिसकी वजह से ये बहुत फंसे हुए हैं, ये आपकी ज़िंदगी में नहीं आ पा रहे हैं, आपसे कुछ बता नहीं पा रहे हैं, क्योंकि अभी इन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करें। और बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी है कि कुछ लोगों के पार्टनर हैं जो ब्लैकमेलिंग का शिकार हो रहे हैं। हो सकता है कि इन्होंने किसी से बात की हो, उसके प्यार में पड़ कर के इन्होंने अपनी सारी बातें बोल दी हों, तो वो इंसान अब इन्हें ब्लैकमेल कर रहा हो। या फिर हो सकता है कि इनकी फैमिली इन्हें ब्लैकमेल कर रही हो, इमोशनल ब्लैकमेल कि इसी दिन के लिए बड़ा किया था, इसी दिन के लिए ऐसा किया था कि तुम हमारा दिल तोड़ो, चार दिन का इंसान तुम्हारे लिए बहुत कुछ हो गया, कुछ ऐसा भी हो सकता है। तो डियर, हो सकता है इनकी फैमिली ने ब्लैकमेल कर रही हो या फिर कोई थर्ड पार्टी हो सकती है। जो भी है वो फीमेल है, जो इन्हें ब्लैकमेल कर रही है। बहुत स्ट्रांग एनर्जी है। तो डियर, जिसकी वजह से ये बहुत परेशान है, इन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो अगर आप वक्त का इंतज़ार करते हैं तो सब कुछ ठीक हो सकता है, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि किसी और के साथ रिश्ते में आगे बढ़ें, इनके साथ कभी कुछ ठीक नहीं होगा, तो ऐसा नहीं होगा। अगर आप किसी के साथ रिश्ते में आगे बढ़ना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी को ठीक करना चाहते हैं, दुख से बाहर निकलना चाहते हैं, तो आप बढ़ सकते हैं। लेकिन डियर, ये आपकी ज़िंदगी में एक बार लौट करके ज़रूर आएंगे। एक बार ये आपकी ज़िंदगी में लौट करके ज़रूर आएंगे और इन्हें तब पता चलेगा कि आप सही थे। ये आपकी ज़िंदगी में वापस इसलिए आएंगे क्योंकि आपने इनसे सच्चा प्रेम किया है। कभी आप इन्हें भूल ही नहीं सकते। किसी के साथ आप रिश्ते में बढ़ जाएं, कितने भी खुश रहें, लेकिन दिल से कभी आप इन्हें निकाल नहीं सकते। तो डियर, ये आपकी ज़िंदगी में वापस एक बार आएंगे ज़रूर। आपको अपना ख्याल रखना है, आपके लिए क्या सही है ये आपको समझना है, ठीक है। आप अपना ख्याल रखिए, अपनी खुशियों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में बिल्कुल मत सोचिए। सोचने का काम लोगों का है, लोगों को करने दीजिए। आप तो सिर्फ मेडिटेशन करिए और पॉजिटिव रहिए और अपना ख्याल ज़रूर रखिए। आप सभी को प्रेम से राधे राधे। अगर डियर आप इस चैनल पर नए हैं, आपका दिल कहता है, आपकी आत्मा कहती है, तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसा करके आप हमें मोटिवेट कर सकते हैं आगे और नए वीडियो बनाने के लिए। जय श्री राधे कृष्णा।